तो यहां पे आप देख सकते हैं यह Redmi Y1 model है और यहां पे headphone logo आ चुका है इसमें काफी काम उन्होंने कर लिया है headphone jack इन्होंने बडल दिया है और कुछ component इन्होंने निकाल दिया है कुछ लगा दिया है और इसके अलावा CPU अगरा भी कर लिए इनों आपको मैं मॉडल भी यहां पर दिखाना चाहूंगा एक बर यह कॉलकम बेस्ट सीप्यों है जैसा आप देख सकते हैं रेड्मी वाइवन है हाला के कोई भी मॉडल हो अगर कॉलकम का सीप्यों होता है जिसके अंदर उसमें हमारी जो आडियो ऐसी होती है वह पावर एसी के अंदर होती है और अगर पावर में नहीं रहेगी तो डेबलू सीडी एक अलग से आईसी देखने को मिलेगी आपको वाइरलेस कोडेक जिसे का जाता है यह देख सकते हैं है यहाँ पे है जैक इसका कोई भी यहां पर अभी हैट फोन लगके नहीं लेकिन यहां पर अभी भी सेंबल आ रहा है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहां पर तो इसको कैसे रिपेर करना है क्या है मैं आपको step by step बताऊंगा तो वीडियो पुरा इन तक देखें बिल्कुल इसकिप मत करें तो चलिए फ्रेंट्स यहां पर मैं आपको एक बार समझाना चाहूंगा जैसा कि यहां पर देख सकते हैं आप यह हमने बनाया है डाइग्राम अगर आपको इस तरह का सीखना है तो आप जोइन कर सकते हैं फोन फिक्स हदरबाद तो इसमें जो पावर एसी लगके है पी एम एट नाइन थी सेवन इसमें पावर है जिसके अंदर ऑडियो एसी जो है पावर एसी के अंदर ही है जिसको हम कोडेक सेक्षन कहते हैं ओडियो सेक्षन को और सीडी सी जहां पर लिखे मिलेगा आपको यह इसका पावर एसी के अंदर एक कोडेक का सेक्षन होता है काफी सारे सेक्षन होते हैं पावर एसी के अंदर जैसे कंट्रोलिंग सेक्षन हो या audio section हो गया या इसमें Power AC को बहुत सारे working के लिए use किया जाता हैonal हम Power AC में और भी sections होते हैं जैसे Buck Section हो गया या पिर आपका CORE Section हो गया या LDO Section हो गया या फिरriel GPIO Section हो गया या GROUND का सेCTION हो गया ऐसे बहुत सारे making के अंदर sections होते हैं अभी जो हम देख रहे हैं audio section की बात करते हैं power AC का number अगर diagram में ढूणेंगे आप U0701 usage होती है आपकी एक IC होती है और यह headphone jack जो देख रहे हैं friends आप यहाँ पे 6 pin का headphone jack यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं पहला pin हमारा ground है उसके नीचे headphone right जो आप ear right में use करते हैं और दूसरा होता है headphone left जो कि आप left ear में यह pin यूज करते हैं दोनों की supply अगर आप देखेंगे तो बीच में दोनों के बीच में कोईल लगके हैं normal दोनों में एक parallel में component लगके हैं जैसे capacitor यहाँ पर उता रहा है अगर सबसे पहले राइट पीन की बात करें फेंड्स तो एक coil के थिरू होते हुए एक parallel capacitor के थिरू होते हुए IC के अंदर अगर आप देखेंगे PM8937 में तो यह 55 नमबर पीन में इस गोले के साथ आपकी headphone right की pin जो है connect होती है इसके अलावा अगर बात करें headphone left की तो बीच में एक coil जुड़के है उसके बाद अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो एक parallel में capacitor और यह पीन अगर आप देखेंगे headphone left की IC के अंदर 54 नमबर गोले के साथ आपकी यह pin यहाँ पे जुड़के होती है क्योंकि यह जो blog है इसका audio section होता है power IC के अंदर यह audio का section होता है यहाँ पे आपको 55 में right pin हो गई हमारी ear speaker और 54 में हो गई ear speaker की आपकी left pin इसके अलावा बहुत main important pin होती है headphone detection जिसकी वज़े से headphone का symbol आ जाता है headphone का logo आ जाता है होता क्या है फ्रेंट दो तरह के headphone jack आते हैं यहाँ पे मैं आपको समझाना चाहूंगा एक में क्या होता है फ्रेंट यहाँ पे left always headphone left और detection pin आपस में किसी किसी में connect होती है जैसे आप यहाँ से headphone डालेंगे तो यह headphone की जो pin डालेंगे तो यह दोनों अलग हो जाएंगे और आपका उपर symbol आ जाएगा और कुछ model में यह आपस में पहले से अलग होते हैं और जैसे आप headphone का यहाँ पे pin डालेंगे तो यह आपस में दोनों connect हो जाते हैं और connect होने के बाद आपका headphone जो है यहाँ से detect 80 number pin में जाएगी यहाँ पे आप देख सकते हैं 80 number pin जो दिखरा आपको 80 number ball जो दिखरा है IC के अंदर तो यह हमारा headphone detection pin है अगर आप इसमें देखेंगे तो series में आपको यहाँ पे 1K का एक register देखने मिलेगा जो के high value का register है जिसका अगर value देखेंगे आप R1107 इसका value है यहाँ पे देख सकते हैं headphone detection pin इसके उपर अगर देखेंगे फ्रेंड्स आप यह FM की pin होती है यहाँ पे भी आपको buzzer मिलेगा ground मिलेगा और यह जो pin connect होती है जाके आपके WCN Wi-Fi IC के पास यह connect होती है जिसको हम wireless communication network कहते हैं तो WCN IC के साथ यह FM की pin होती है जो आप FM भी यूज़ करते हैं इसके साथ रेडियो वगरा सुनते हैं इसके अलावा फ्रेंड्स जब आप headphone jack यहाँ पे connect करते हैं तो headphone से जब आप बात करते हो तो mic के लिए एक pin चाहिए यहाँ पे आप देख सकते हैं माइक इन पॉजिटिव टू वलके लिखे क्योंकि पॉजिटिव वन जो है मेन माइक और सब माइक प्रैमेरी माइक तीन माइक की सप्लाई आपको इस पावर एसी के अंदर मिलेगी तो इस माइक के अंदर आप देखेंगे तो बीच में सीरीज में एक कॉइल लगके हैं जो के B1109 जो के नॉर्मल कॉइल होता है उसके बाद एक डायोड लगके हैं यहाँ पे FV1106 के साथ अगर यह पिन शॉट हो जाती है तो भी आपका या फिर यह डायोड शॉट हो जाता है या केपेशिटर शॉट हो जाता है तो यह माइक यहाँ पे काम नहीं करेगा तो एक सीरीज में कॉइल मिला है माइक की सप्लाई में दूसरा डायोड तीसरा केपेशिटर और यह माइक की सप्लाई जो हेड़फोन के लिए आती है पावर ऐसी के अंदर audio section में से 108 number pin से आपको यहाँ पे देख सकते हैं यह माइक की सप्लाई यहाँ पे आपको इस connector के साथ जोड़ी होती है तो यह हमने diagram बनाया है इस handset में अभी जो हमने यहाँ पे diagram आपको बताया है इस model का हमने diagram आपको बना के बताने की कोशिश की है जैसा कि आप देख सकते हैं इस model का हमने diagram बनाया है तो इसमें friends यहाँ पे आपको मैं बताना चाहूँगा जो connector है already student ने इसका connector भी change कर लिया है जैसा कि आप देख सकते हैं तो इसमें friends हम अभी step by step check करें और इसमें अभी यह जो phone है friends यह student का ही phone है इनका mail video के end में इनका भी review डालूँगा student का जो phone लेके साथ में आए तो ऐसे को बहुत सारे phones हमारे बच्चे लेकर आते हैं जिनके पास से लेकर के हम आपको solution देने की कोशिश करते हैं बहुत मैनत लगती है friends एक video बनाने के लिए पहले diagram वगरा बनाना होता है सारी चीज चेकिंग करनी होती है उसके बाद इसको repair करके आपको बताते हैं तो friends इस model में मैं आपको बता दूँ जब हमने इसको find out किया तो headphone detection की pin में हमको fault मिला और उसके बाद ये जो IC है ये power AC का audio AC है तो हम इस पे भी काम किये तो आपको वीडियो में पूरा देखिए बिल्कुल इसकी मत करिए ये एक वीडियो अच्छे से देख लिए सारी चीज आपको समझ आ जाएगी otherwise आपको आगे जाकर के problem हो सकती है तो वीडियो पुरा इंट देखिए वीडियो अच्छे लगे फ्रेंड्स इस तरह के काफी सारे वीडियो हम बना रहे है चैनल पर डाल रहे है जरूर अपना प्यारा सा comment दे क्योंकि आपकी खित्मत में हम लोग यहां से इस तरह के वीडियो बना बना कर लेकर आ रहे है ताकि आपको घर बैटे solution मिलता रहे phone fix हैदराबाद की team की तरफ से जरूर comment करें ताकि हम और भी motivate हो और भी इस तरह के वीडियो लेकर आएंगे और भी manage करेंगे और भी आपको solutions देने की कोशिश करेंगे और अच्छे से सीखना है तो आप आना चाहे तो पूरे इंडिया में काफी सारे institute है कहीं भी जाएगे आप लेकिन एक proper एक सही way में knowledge लीजिए handy skill के साथ साथ circuit की knowledge लीजिए तभी जाकर के आप एक अच्छा काम कर सकते हैं otherwise आपके पास से काम वापस चला जाएगा तो चलिए यह आपका headphone काम करेगा दूसरा फ्रेंट यह line हमारी ओके रहनी चाहिए power AC के साथ मतलब audio section के साथ अगर आपको यहाँ पे कोई component missing होता है या कोई एक line short होती है तो भी headphone का logo उपर आ जाएगा या headphone jack खुद खराब हो जाए तो भी problem आ जाएगी या detection pin में में आपको voltages मिलेंगे gr मिलेंगे लेकिन फिर भी headphone का जाएग या पर speaker वगारा काम नहीं करेगा ऐसे में आपको directly audio IC ही change करनी है तो चलिए मैं इसको step by step check करके बताता हूं क्या problem है और यह video परा end तक देखें पहला pin का ground है और दूसरी pin इसकी ear speaker right है और नीचे से 3 नमबर इसकी left pin है और सामने की detection pin है जो के oil आ रही है और ground और उपर जो है माइक की supply यहां पर फिर जो logo आता है वो ear speaker left और detection pin की वज़ा से जो के 3 नमबर और 4 नमबर यहां पर है अगर हम left से counting करेंगे तो नीचे के जो दो pin है जो आमने सामने यह देख सकने है यह अभी आपतम भी नहीं मार रहे है इस तरह का इसमें circuit दिया गया है और जब इसमें हम headphone का जो pin होती है वो लगाते है तो यह देख सकते headphone pin हमने लगा लिया है यह प्पार आप आपस में भीब मार रहे है मतलब हमारा connector तो okay है बट friends ये logo आने का यहाँ पर कुछ और भी कारण हो सकता है connector तो यह उन्होंने already replace कर लिया है CPU revolve कर दिया MMC revolve कर दिये हैं कुछ component आजपास से यहाँ से remove कर दिये उन्हों अभी हम आपको बताएंगे तो friends क्या होता है proper knowledge नहीं होती है तो तब इस तरह का काम करते हैं तो दो तरह के connectors आते हैं जो के already कुछ left ear speaker left और headphone detection pin यह तो red fourth number की जो pin देख रहे हैं friends आप headphone detection pin है जिसके बारे में हमने already आपको बताया है यहाँ पे इस line में एक R11071K का एक resistor है उसके तो यह line इस IC की 80 number ball में जाती है यहाँ पे friends जब हमने इसको trace किया find out किया तो right side में काफी सारे component missing है क्योंकि जो proper knowledge नहीं होती है तो बच्चे क्या करते हैं कुछ component में value अगर नहीं आता है high value के resistors में तो उसको remove कर देते हैं या कभी low value के resistors में buzzer आती है तो उसको निकाल देते है यह देख सकते हैं यहाँ तक तो track okay है इसकी अगर हम cool testing करते हैं resistor के दूसरे side में यहाँ पे GR आ रहा है 630 के आसपास जैसा आप देख सकते है यह जो GR आ रहा है headphone detection pin का audio IC के अंदर 80 number ball से यहाँ तक GR तो आ रहा है तो यहाँ पे friends हमने एक दूसरे motherboard से एक 1K का resistor यहाँ पे निकाला है और सबसे पहले इसको लगाते हैं और यह जो phone हम repair कर रहे है friends सारे students हमारे साथ में live class के अंदर है अभी यह video के end में आप उनका review भी सुनेंगे जो के Bengal से है यह student अपने साथ यह phone लेके आए थे काफी कुछ काम कर चुके हैं दोस्तों market में बहुत सारे मैंने बच्छों को देखा है technician भायों को देखा है IC यह वगारा पे तो वह काम कर लेते हैं लेकिन fault finding में फस जाते हैं line tracing में फस जाते हैं यह resistor का ही fault नहीं है इसमें सबसे पहले हम यह resistor को लगाएंगे उसके बाद जो GR है हम आपको cool testing करके headphone detection pin पे इसका जो GR आना चाहिए वो भी आ रहाए के नहीं आ रहाए यह आपको बता देंगे और इसके बाद next क्या करते हैं काम आपको बताएंगे क्योंके friends deeply knowledge अगर आपको चाहिए जैसे हमने यहापर diagram भी बनाया है इसमें friends इस model को हमने cool testing method से बनाया है हाला कि आपको hot testing भी करनी होती है काफी सारे चीज़ें आपको देखनी होती है यह देख सकते है friends resistor लगाने के बाद यहाँ पे जो value आ रहा है अभी आप देख सकते है 1700 के आसपास यहाँ पे GR आ रहा है जैसे कि आप देख सकते है तो यहाँ पे अभी हमने register लगा दिया है यह line तो ok हो गई है friends लेकिन अभी भी check करेंगे कि headphone का logo गया के नहीं गया क्योंके friends काफी सारे बार आपने देखा होगा आप लोग प्रीजर वगरा से शॉट कर देते है उसके बाद logo तो चला जाता है लेकिन फिर headphone काम नहीं करता है तो यहाँ पे friends एक proper अगर work करना है आपको पूरा internal circuit के अच्छे से knowledge लेनी है आपको और अच्छे से repair करना है headphone भी अगर आपको काम करवाना है इसका तो वो सही से repair करना होगा shortcut method करने से आपका logo तो चला जाएगा friends लेकिन headphone काम नहीं करेगा और अगर दूसरा technician इसको बना के दे देता है तो customer आपका हमेशा के लिए आपके पास से चला जाएगा सुझेगा कि आपको proper knowledge नहीं है एक बार मैं आपको on करके दिखाना चाहूँगा register लगाने के बाद में detection pin तो इसकी okay हो गई और अभी हमारा logo जाता है के नहीं जाता है दोस्तों यहाँ पे मैं आपसे कहना चाहूँगा वीडियो बिल्कुल skip मत करें क्योंकि मैं बीच बीच में बहुत ही pointed बातें बोलता हूँ आपको तो जिससे आपको बहुत ही help लेगी आगे जाकर repair करने के लिए दोस्तों इसको इसमें हमने cool testing method से इस handset को repair किया है कि line में register missing था register तो हमने डाल दिया है अब phone में देखते हैं logo हमारा जाता है कि नहीं जाता है क्योंकि friends काफी बार ऐसा होता है कि line break हो जाने के कारण या line shot हो जाने के कारण भी या फिर connector खराब हो जाता है तब भी ऐसी problem आ जाती है कोई series का component missing हो गया या कोई parallel component short हो गया connector वगरा lose हो जाता है या तो फिर audio IC से भी problem होता है अभी हम इसमें देखेंगे friends अगर अभी भी हमारा problem solve नहीं होता है तो हम इसका directly जो है audio IC replace करके आपको बताएंगे क्योंकि friends क्या होता है woofer वगरा connect करने की वज़ा से जो car वाले होते हैं रिक्षा वगरा आटो वाले होते हैं देख सकते है friends अभी भी बरकरार है यहां पे कोई भी हमारा logo यहां से नहीं गया है जैसे कि आप देख सकते हैं चलिए PCB को हम बाहर निकाल लेते हैं और अब हम इसका change करने वाले है audio IC जो कि इसका main power IC है दोस्तों अगर आपको यह अच्छे से सीखना है जोइन कर सकते हैं आप phone fix हैदराबाद प्यूंकर on mobile पे ही आपको काम करना होगा friends हर mobile आपके पास date नहीं आएगा इसके लिए आपको अपना handis की लच्छे से बनाना है IC की knowledge आपको रखनी है यहाँ पे देख सकते हैं power IC में काफी सारा page डाला हुआ है और इसके CPU भी निकाल के लगा दिये even cv रिवॉल कर दिये तो friends यह देख सकते हैं दूसरा power हमने रिवॉल करके रखा है यह वाला power अभी इसमें डालेंगे तो सबसे पहले इस power को निकाल लेते हैं और उसके बाद PCP को clean करेंगे और चुंकि power IC का section जो है इसी audio IC का section इसी के अंदर है तो पूरा का पूरा power आपको बदलना होगा अगर आपके पास WCD wireless codec अगर से अलग से होती WCD तो हम power पे काम ना करते हुए audio IC पे काम करते क्योंकि अभी IC में audio है तो हम यह power IC को निकाल लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इस power IC को मैं remove कर लेता हूँ देख सकते हैं बहुत आसनी से हमने remove कर लिया है और इसके PCB को हम clean कर लेते हैं और उसके बाद मैं यहाँ पे दूसरा power IC डालूँगा यह power को यहीं पे मैं सामने रखता हूँ आपके जैसे कि आप देख पा रहे होंगे PCB को भी आप अच्छे से देख लिजे यहाँ पे हम लोग जो भी काम कर रहे हैं सारे students हमारे साथ live class में है और हमारे पास कोई student का फोन नहीं होता है फ Sup यहाँ पे जो रेपेरिंग के लिए आते हैं बहुत अच्छे लेवल पे advanced लेवल पे प्रो लेवल पे चिप लेवल पे एक professional लेवल पे उनको training देते हैं तो यहाँ पे Power IC के जो नीचे के ats है PCP पे इसको half इस side से clean करते हैं और boat को घुमा करके उपर से कर लेते हैं थोड़ा सा clean क्योंकि फ्रेंड्स ये clean करने में बच्चे क्या करते हैं एकी side से करने जाते हैं और आसपास के registers, capacitors वगरा जो है missing हो जाते हैं तो फ्रेंड्स आप धियान रखे काम करने के टाइम पर बिल्कुल जलबाजी ना करें एक patience के साथ काम करें क्योंकि ये हमारा जो काम है टेकनिक का काम है ट्रिक्स का काम है इसमें आपका skill का काम है इसमें ताकत वगरा नहीं लगती है तो यहाँ पर power AC हमने अच्छे से clean कर ली है जैसा के देख सकते हैं आस पास में कोई भी रांगा वगरा फसा नहीं होना चाहिए नीचे से कोई भी रांगा जो है किसी भी बॉल में उपर नीचे नहीं होना चाहिए अच्छे से clean करें उसके बाद फोड़ा सा flux यहाँ पर लगा लेते हैं उसके बाद हम power AC को यहाँ पर बिठाएंगे और उसके बाद चेक करेंगे कि क्या कोई और problem आती है या आप हमारा problem solve हो जाता है प्रिंके friends इस condition में क्या होता है कि आपका speaker वगरा भी नहीं बचता है बट नीचे आपको GR तो मिलेगा उसके बाद जब गाना वगरा प्ले करोगे तो आप voltage भी मिलेगा बट friends यहाँ पर audio का data जो audio का signal है वो अगर नहीं आएगा तो आपका sound वगरा नहीं काम करेगा और यहाँ पर friends जो headphone का जो symbol आ रहा है audio IC के अंदर audio का section damage हो जाने के कारण क्योंकि वूफर वागरा connect कर देने के कारण on condition में वूफर का pin connect कर देते हैं तो ऐसे में audio codec जो है वो यहाँ से damage हो जाता है ऐसे में आपको पूरा का पूरा power IC ही बदलना पड़ेगा क्योंकि अगर separate IC होती यहाँ पे side में देख सकते हैं yellow color के mark है इससे हमको match करना है और ध्यान रखे CPU है MMC है side में आसपास में component है कोई भी missing, misplace या overheat नहीं होनी चाहिए तो यह hand skill technique का का काम है यह सब IC वागरा लगाना बहुत basic काम है फिर्ण्स अगर आप phone trick थेदराबाद को training के लिए आते हैं तो इस तरह का काम हम आपको 2-3 दिन के अंदर 4G का CPU done करवाते हैं हर बच्चे से चाहे वो fresher हो या पहले से काम कर रहा हूँ black paste, white paste, dual liquor के boards देते हैं practice के लिए laptop देते हैं, motherboard देते हैं, रहने के लिए room free देते हैं, इतना सब कुछ शायद ही इंडिया में इतनी कम fees में कोई और institute आपको देगा friends हमारे यहाँ पे जो भी होता है friends पुरा 100% practical काम हम सिखाते हैं बच्चों के साथ रहे के काम करते हैं इस वीडियो के इंड में आप सुनेंगे student जो फोन ये लेकर आए क्या क्या काम किये, वो आपको बताएंगे जरूर सुनें, ये बेंगॉल से है student 5 September batch के, उन्ही का फोन है तो यहाँ पे हम class में live उनको repair करके भी बता दिये कि क्या क्या problem आ सकती है, कहां से आ सकती है तो front line on की, supply on की knowledge होगी, आपके पास basic components की knowledge होगी, आपके पास basic GR और voltage measurement कहां कितना आना चाहिए knowledge होगी, तो जरूर आप कोई भी handset repair कर सकते हैं चलिए, एक बार handset को on कर लेते हैं, और on करके check करते हैं, कि हमारा problem solve होता है कि नहीं होता है DC से मैं यहाँ पर on कर रहा हूँ क्योंके friends, इसका battery जो है अभी charge नहीं है हमारे पास इसलिए battery हमने रख दिया है अब देख सकते हैं, दूसरा audio AC, दूसरा power AC हमने change किया है हमारे यहाँ पर friends 10 hours practically class होती है जिसमें 3 घंटा circuit diagram, line tracing, fall finding बताते हैं और 7-8 घंटा आपको hand skill का काम कराते हैं जिसमें आपका IC reballing IC लगाना निकालना बहुत easy हो जाता है आपको तो चलिए phone को on कर लेते हैं जैशा है कि friends आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पर जो भी हम काम करते हैं सारे students हमारे साथ होते हैं live video होता है, students के ही set होते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ कोशिश करते हैं जेनियून बताने की और कोशिश यही होती है हमारी के बच्चों को solution मिले जो भी यह video देख रहे हैं तो यहाँ पर friends हमारा phone on हो रहा है और on होने के बाद देखते हैं हमारा headphone का logo है, वो जा चुका है के नहीं जा चुका है तो वीडियो skip मत करें जरूर भूरा देखें और last में student का review भी सुनें कि वो क्या कहते हैं, कैसा यहाँ पर training दी जाती है, क्या यह handset पर क्या क्या काम उन्होंने किया था जाता के friends, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा problem solve हो चुका है, लोगों यहाँ से जा चुका है वीडियो पुरा end तक देखे, thank you very much So friends, जैसा आपने लेगा भी live repair करें यह handset को और यह जो phone है, यह हमारे भाई का यह आप कहां से हैं थोड़ा बताओ आपका इना phone, साथ में लाए थे अपन जब live class पड़ रहे थे headphone jack audio अगरा तो live repair करें इसको, तो ऐसा तो नहीं है इस्टूट का phone है, यह माई कुछ component हटा दिया, इसा तो नहीं है step by step करें आपन तो यह जो ऐसा diagram में बना रहा हूं आपको क्या phone था क्या, अच्छा आप यहां लाने से पहले कुछ कोशिश करें रिपेर करने के उसको, मेरे मेरे तो इतना भी ज्यदा आपको के बाद एक और गोट से हिल्पोन जाक लगा है और चेंज करें उसके बाद चेक किया और हम लोग को पता चला कि उसको फॉल्ट था और इसी चेंज करने का बाद ओक दम पोखे एक दम ओक्य हो गया ठीक है जैसा फ्रेंड्स आप देखें यह अपने साथ पहले कोश करेंगे तो अगर अच्छे सीखना है आप जोईन कर सकते हैं फॉन्फी खैदरवाद वीडियो अच्छा लगा जरू लाइक करें शेर करें नीचे अपना प्यारा सा कमेंट जरू दें थैंकि वेरी मट फ्रेंड्स